श्री कृष्ण की तीन बातें आपके साश्र करना चाहूंगी जो हम सब की जीवन में चाहे हम किसी भी फील्ड में हो बहुत काम आने वाली हो सबसे पहली बात हम चिंता बहुत करते हैं श्री कृष्ण कहते हैं कि क्यों व्यर्थ में चिंता करते हो क्यों व्यर्थ में तुम डरते हो ना आत्मा कभी मरती है ना पैदा होती है ना ही तुम्हें कोई मार सकता है सुव्यर्थ में चिंता करने से कभी किसी का भला ना हुआ दूसरी बात हम हमेशा future के बारे में और past के बारे में सोचते हैं present में नहीं जीते हैं श्री कृष्ण कहते हैं कि जो हुआ सो अच्छा हुआ और जो होगा वो अच्छा होगा सोचने से कुछ नहीं बदल सकता तीसरी और आखरी बात परिवर्तन ही संसार का नियम है जो भी चीजें हमारे आसपास बदल रहे हैं उनके साथ जीना हमें सीख लेना चाहिए